कल शुक्रवार शाम सात बजकर बीस मिनट पर उड़ीसा में भीषण ट्रेन हादसा हो गया, जहां तीन ट्रेन आपस में टकरा गई। पहली दुर्घटना हावड़ा शालीमार एक्सप्रेस का हुआ, जो एक मालगाड़ी से टकरा गई थी, जिसके बाद टकराए हुए गाड़ी के पटरी पर उतरने के कारण दूसरी ट्रेन कोरोमंडल एक्सप्रेस उस पर जा टकराई। यह हादसा उड़ीसा के बालेश्वर जिला अंतर्गत बहानगा स्टेशन से दो किलोमीटर दूर पनपना के पास हुई है, जिसमें अब तक करीब 260 से ज़्यादा लोग के मारे जाने की खबर है। वहीं 600 से ज़्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं, जिन्हें आसपास के अलग-अलग हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया है। इस घटना के बाद पूरे देश में शोक का माहौल है, क्योंकि जितने यात्री मारे गए हैं इसमें कहीं न कहीं किसी न किसी राज्य के एक दो व्यक्ति शामिल हैं। वहीं सबसे ज़्यादा लोग बंगाल, उड़ीसा और चेन्नई, बेंगलुरु के बताए जा रहे हैं। वहीं इस घटना को तुरंत संज्ञान में लेते हुए पीएम नरेंद्र मोदी ने रेल राज्य मंत्री को कल रात ही दुर्घटना स्थल पर भेज दिया था। वहीं केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव भी दुर्घटना स्थल पर पहुंच गए थे और स्थानीय नेता के साथ उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक भी दुर्घटना स्थल पर पहुंचे हुए थे। जहां रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि दुर्घटना के जांच के लिए कमेटी गठित कर दी गई है और कारण का पता लगाया जा रहा है। वहीं इस दुर्घटना में मारे गए परिवार के लोगों को 10 लाख रुपए मुआवजा सहित घायलों के लिए भी मुआवजे का ऐलान कर दिया गया है। इस घटना पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और तमाम राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने भी शोक संवेदना व्यक्त की है। वहीं बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भी घटना स्थल पर जाने की बात कह रही हैं। उधर इस घटना के बाद तमिलनाडु में शोक दिवस मनाया जा रहा है और कर्नाटक तथा उड़ीसा में भी एक दिन का शोक रखा गया है। बता दें कि यह हादसा देश का पहला सबसे बड़ा रेल हादसा माना जा रहा है। इससे पहले इतनी बड़ी संख्या में लोगों की जान रेल हादसे में कभी नहीं गई थी। वहीं इस बड़े हादसे के बाद विपक्ष द्वारा रेल मंत्री का इस्तीफा मांगा जा रहा है और हो भी क्यों नहीं, और मोदी कैबिनेट को इस पर विचार करना चाहिए कि इतनी बड़ी दुर्घटना कैसे हुई, इसलिए रेल मंत्री को नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए इस्तीफा दे देना चाहिए, इसमें कोई राजनीति नहीं होनी चाहिए। उधर प्रधानमंत्री ने भी कैबिनेट की बैठक बुलाकर इस पर समीक्षा की तैयारियां शुरू की है और देखना है कि कैबिनेट बैठक के बाद पीएम मोदी क्या निर्णय लेते हैं, क्या वे अश्विनी वैष्णव का इस्तीफा लेते हैं या फिर इसे ठंडे बस्ते में डाल दिया जाता है।
हालांकि इसमें भ्रष्टाचार का कोई मामला नहीं बनता है, इसलिए मोदी सरकार को नैतिकता का परिचय देते हुए अश्विनी वैष्णव का इस्तीफा स्वीकार कर लेना चाहिए, ताकि देश में एक मैसेज जाए, पॉजिटिव मैसेज जाए कि मोदी सरकार अगर खुद को भ्रष्टाचार मुक्त और अपना जिम्मेदारीपूर्ण मंत्रिमंडल का दावा करती है तो वो करके भी दिखाती है। परंतु अगर इस्तीफा नहीं लिया जाता है तो स्वाभाविक तौर पर विपक्ष द्वारा बार-बार इसकी मांग की जाएगी और सरकार को चलाने में परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। बने रहिए Mobilenews 24 के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।